कर दिया है। आइए, हमारा चैप्टर चल रहा है Company Audit और इसकी वेटेज बहुत ज़्यादा है, इसलिए हम इसमें धीरे धीरे से टाइम लगा लगा के इसको ख़त्म कर रहे हैं, है ना। कल हमने डिस्कस कर लिया था कहाँ तक, 143 का ऑडिट वाला जो पार्ट है वो कर लिया था। आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्या, provision with respect to the government company है। कहाँ पे ये लिखे तो ये भी 143 में ही है, है ना। लॉ में जब हमने पढ़ा था लाइन से पढ़ा था, यहाँ पे हम ब्रेक कर करके पढ़ रहे हैं। चलें आगे, आइए देखिए पहला क्या रहा है, right of CAG to give the direction. CAG के पास बेटा राइट है कि वो डायरेक्शन दे सकता है किस चीज के लिए, ऑडिट के लिए। किस केस में, गवर्नमेंट कंपनी के केस में, है ना। ये बात तो पता ही होगी आपको, पढ़े। कह रहा है in case of government company CAG appoint the auditor and may issue the direction to such auditor as to the manner in which the audit is to be carried out. कह रहा है किस तरीके से ऑडिट होगा इसकी डायरेक्शन भी कौन दे रहा है, सीएनएजी दे रहा है। और अपॉइंटमेंट भी कौन करता था गवर्नमेंट कंपनी के केस में, सीएनएजी ही करता था, है ना। तो डायरेक्शन भी वो दे रहा है। तो auditor का क्या काम होगा बताना, उस डायरेक्शन को फॉलो करना। तो कह रहा है the auditor of the government company in his report shall include the following. क्या, direction if any given by the CNAG. क्या डायरेक्शन हमें मिली थी सीएनएजी से, एक्शन क्या लिया आपने उसके ऊपर, एक्शन टेकन there on, यानी जो डायरेक्शन मिली थी वो आपने फुलफिल करी है, फॉलो करी है या नहीं करी। तो आपका एक्शन भी उस पर आप लिखोगे कि भैया हमें ये डायरेक्शन मिली थी कि हमें ये आइटम चेक करने हैं, तो हमने ये आइटम इस इस तरीके से चेक करे। डन, आगे आइए। कह रहा है impact of such direction on the financial statement. जो डायरेक्शन सीएनएजी ने हमें दी थी उसका इम्पैक्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर जो भी आएगा वो आपको दिखाना पड़ेगा, auditor को वो रिपोर्ट करना पड़ेगा। चले आगे चले, आइए। फिर इसमें एक कंसेप्ट आता है, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, है ना। क्या है ये, सप्लीमेंट्री ऑडिट। सप्लीमेंट्री ऑडिट क्या होती है, ऑडिट का ऑडिट, है ना, ऑडिट का भी ऑडिट करना। तो सुनिए, कह रहा है CNAG within 16 days of the receipt of audit report, यानी पहली ऑडिट हो चुकी है। समझ में आ रहा है, जो स्टैच्यूटरी ऑडिट है जो 143 के अंदर ऑडिट करनी होती है वो ऑडिट हो चुकी है। उस रिपोर्ट के 60 दिनों के अंदर अंदर, उस रिपोर्ट के 60 दिनों के अंदर अंदर उस सीएनएजी के पास राइट है, have a right to order the supplementary audit of the financial statement of government company by a person authorised by him and to comment upon the और सप्लीमेंट ऑडिट रिपोर्ट।
क्या कहने का क्या मतलब है कि जो पहले ऑडिट हुआ है उसके ऊपर अब वो कमेंट करेगा और एक सप्लीमेंट्री ऑडिट रिपोर्ट देगा, जिसको अब सीएनएजी ने अपॉइंट करा है। कब करेगा सीएनएजी ऐसा? जब सीएनएजी को ऐसा लगेगा कि जो पहले ऑडिट हुआ है वो उतनी क्वालिटी से नहीं हुआ, कुछ डाउट है वहाँ पे, ऐसा हो सकता है कि कुछ फ्रॉड भी हो, तो सीएनएजी क्या कर देगा, साठ दिनों के अंदर अंदर सीएजी के हाथ में पावर दी गई है कि वो सप्लीमेंट्री ऑडिट करा सकता है। क्लियर है? कैसे कराएगा वो? वो एक auditor को अपॉइंट करेगा, वो auditor वही होगा जो वो ऑथराइज करेगा, यानी सीएनएजी के हाथ में पूरी की पूरी पावर है। समझ में आया? चलें आगे, आइए। नोट्स कह रहा है any comment or supplement so made by the CNAG shall be sent by the company to every person to whom the financial statement are being sent. कहने का क्या मतलब है? कह रहा है अगर कोई कमेंट या कोई सप्लीमेंट सीएनएजी ने दिया है तो वो हर बंदे को भेजना है जिसको हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट भेजते हैं। समझ में आया? देख लीजिए, कह रहा है auditor है, auditor ने ऑडिट रिपोर्ट दी सीएनएजी को, सीएनएजी के पास पावर है कि वो साठ दिन में सप्लीमेंट्री ऑडिट करा सकता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट की। फिर उसके ऊपर वो कमेंट देगा, comment upon the audit report. जो ये सप्लीमेंट्री ऑडिट होगा उसमें दो काम होंगे। सप्लीमेंट्री ऑडिट में क्या होगा? दो काम होंगे। पहला क्या? कमेंट ऑडिट रिपोर्ट के ऊपर जो पहले हो चुकी है, और दूसरा supplement to the audit report, यानी ऑडिट रिपोर्ट के बाद एक सप्लीमेंट्री रिपोर्ट भी आपको देनी पड़ेगी जो बंदा सप्लीमेंट्री ऑडिट कर रहा होगा। और वो जो रिपोर्ट होगी वो और जो कमेंट होगा वो हमें कहाँ देना होगा? मेंबर्स को देना होगा। जिस जिसको हमें क्या भेजना होता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट भेजने होते हैं, उस उस बंदे को हमें ये सप्लीमेंट्री ऑडिट रिपोर्ट भी भेजनी होगी। क्लियर है? पक्का? चले, क्या पढ़ा हुआ लग रहा है? क्या याद था ये सब आपको? साठ दिनों की लिमिट याद थी? कभी कभी गवर्नमेंट, जब इंस्टीट्यूट का मन अच्छा होता है तो गवर्नमेंट कंपनी से पूछ लेता है, क्योंकि आसान होता है ये, है ना, और बिल्कुल स्पेसिफिक है, हटके है, ये याद रहेगा आपको। तो इसको कभी मत भूलना, इसको भी उतनी ही तवज्जो दे के पढ़ना, यहाँ से पूछ लिया जाता है। चलें आगे, आइए भैया, एक टेस्ट ऑडिट कराने की भी पावर दी गई है सीएनएजी को। क्या? टेस्ट ऑडिट। देखिए क्या होता है। In case of government company, CNAG may, if considered necessary, pass an order causing the entity to get the account audited. अगर सुनिएगा, ये भी पूरी की पूरी किसके डिस्क्रिप्शन पे है? टेस्ट ऑडिट सीएनएजी के डिस्क्रिप्शन पे। अगर सीएनएजी को ऐसा लगता है कि ये नेसेसरी है ऐसा ऑर्डर पास करना कि एंटिटी का क्या हो जाए, बोलो, टेस्ट ऑडिट करा जाए, तो सीएनएजी ऐसा एक ऑर्डर पास करके कंपनी को ऑर्डर दे सकता है कि आपका टेस्ट ऑडिट होगा। हम्म, समझ में आया सर? दोनों में फर्क क्या है?
सर दोनों में फर्क क्या है? सप्लीमेंट्री ऑडिट और टेस्ट ऑडिट में। कह रहा है पहला जो है वो लिखा है 143 sub-section 6 में और जो दूसरा है 143 sub-section 7 में। बिल्कुल जैसा आपका दिमाग चलता है उस तरीके का ये फर्क दिया गया है। और देखिएगा फर्क के कॉलम में सिमिलरिटी लिखी है हमने, ये भी सीएनएजी ऑर्डर करता है, ये भी सीएनएजी ऑर्डर करता है। सुनिएगा, ये भी गवर्नमेंट कंपनी के केस में होता है, ये भी गवर्नमेंट कंपनी के केस में होता है। सर फर्क क्या है? ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट का होता है और ये बुक्स ऑफ अकाउंट का होता है। टेस्ट ऑडिट मतलब ड्यूरिंग द अकाउंटिंग पीरियड होता है, यानी उस दौरान आप जाके चेक करोगे कि चीज़ें ठीक चल भी रही हैं या नहीं चल रही। लाइक इंटरनल ऑडिट की तरह इसको बोल सकते हैं, लेकिन नाम वो नहीं देंगे। नाम इसका क्या है? टेस्ट ऑडिट है, क्योंकि ये कौन करवाता है? सीएनएजी को जब ऐसा लगता है कि ये जरूरी है करवाना, यहाँ कुछ तो झोल चल रहा है, तो वो टेस्ट ऑडिट के लिए ऑर्डर निकाल सकता है और जो वो बंदे ऑथराइज करेगा वो जाके वहां पे test audit carry on carry करेंगे। आ रहा है या नहीं आ रहा? देखिए प्री कंडीशन क्या है भैया? सप्लीमेंट्री ऑडिट के लिए पहले ऑडिट होना चाहिए, पहले से ऑडिट होगा तभी तो उसके बाद सप्लीमेंट्री ऑडिट होगा। 60 दिन के अंदर अंदर, पहले ऑडिट नहीं हुआ तो सप्लीमेंट्री नहीं होगा। और कह रहा है ऐसी कोई लिमिट यहाँ पे नहीं है। चलें आगे। कह रहा है ये within sixty days of the receipt of audit report कराना होता है, और ये जब सीएजी को लगेगा कि भैया आज मेरा मन कर रहा है टेस्ट करने का तो टेस्ट कर लेगा। समझ में आया? बोलिएगा बच्चे। आगे चले। आइए 143 अब खत्म होने की कगार पे है। 143 sub-section 9 और 10 बोलते हैं, देख लीजिए, आपको पता है ये बहुत अच्छे से। कह रहा है every auditor shall comply with the accounting और सॉरी ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स, है ना, and central government shall prescribe the auditing standard as recommended by the ICAI in consultation with और after considering the recommendation from NFRA। सही है। तो इतनी सी बात इस सेक्शन ने बोली है, ये आपको पता ही है, इस पे हम ज्यादा डिस्कशन नहीं करते हैं, आगे चलते हैं। चले बच्चा लोग बोलिए, चले आइए अब बात करते हैं। ये भी आपको मैंने बहुत रोक के, बहुत धीरे से, बहुत होले होले से समझाया था जब हमने, सुनिएगा, रिपोर्टिंग ऑफ फ्रॉड पढ़ा था लॉ के अंदर। याद है? याद है क्या बच्चा लोग? हाँ, किसी के पास लॉ की बुक है? आइए पढ़ देता हूं आपको, ये आता है बेटा, डिस्कस कर लेंगे। कह रहा है if an auditor of the company in course of performance of his duty as the auditor has the reason to believe that the offence involving the fraud is being or has been committed against the company by an officer or the employee of the company, then the auditor said immediately report the matter to the central government within such time and such manner as may be prescribed. ये company एक्ट 2013 में पहली बार इस तरह के प्रोविजन डाले गए थे जहां पे auditor के हाथ में पावर दे दी कि आप डायरेक्टली रिपोर्ट कर सकते हो Central Government. समझ में आया?
मैंने पढ़ाया था आपको, दो तरीके होते हैं, पहले बोर्ड को बताना है, बोर्ड के साथ डिस्कस करना है, अगर उसका रिप्लाई नहीं आया तब भी आप Central Government को बताओगे, रिप्लाई आया अगर सेटिस्फैक्ट्री होगा तो ठीक है, वरना उसके बाद भी आप रिप्लाई के साथ बताओगे। पढ़ा था ये सब हमने। आइए तो वही बातें हैं यहाँ पे, देखिएगा। The auditor should forward his report to the board. सुनिएगा, वो पहले कहाँ रिपोर्ट देगा अपनी बोर्ड को, and the audit committee as the case may be immediately after he comes to know about the fraud seeking their reply और the observation within 45 days. समझ में आया? कह रहा है कुछ तो फ्रॉड चल रहा है और ये किसको पता चल गया? Auditor को पता चल गया। तो auditor सबसे पहले किसको बताएगा? बोर्ड को और ऑडिट कमेटी को। कितने दिनों में? 45 डेज में। सही है? चलें आगे, चलें बच्चों, सुनिएगा। On the receipt of such reply और the observation of the board the और the audit committee the auditor should, हाँ हाँ इमीडिएटली भेजेगा और 45 डेज में उनसे रिप्लाई मांगेगा। सही है? अरे तो कहने का मतलब वही है कि 45 डेज में उनसे पूछ लेना है, उनसे डिस्कशन कर लेना है कि ये सब फ्रॉड चल रहा है। सही है? लो मैडम, इमीडिएटली भेजना है, 45 डेज में हमें उनसे क्या मांगना है? रिप्लाई मांगना है कि भैया आप इसके ऊपर रिप्लाई दे दो अपना। और कह रहा है should forward his report along with the reply और the observation of the board और the audit committee and his comment on such reply और the observation to the Central Government within 45, uh, 15 days. अगर 45 डेज में रिप्लाई आ गया तो उसके 15 दिनों के अंदर अंदर फिर ये बता देना है किसको? Central Government को। समझ में आया? तो कहने का मतलब यह है कि auditor के हाथ में पहली बार पावर दी गई थी कि तुम सीधा फ्रॉड की रिपोर्टिंग Central Government को करो। पहले क्या होता था, इससे पहले आप ऐसे प्रोविजन नहीं थे, आप बस मैनेजमेंट के साथ डिस्कस करते थे, ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं थी कि आप वहाँ पे Central Government को बताओ। लेकिन गवर्नेंस को अच्छा करने के लिए, अच्छे कॉर्पोरेट गवर्नेंस के लिए इस तरह के प्रोविजन Company Act 13 ने डाले। चलें आगे, समझ में आया? फ्रॉड मिला, इमीडिएटली रिपोर्ट करना है, पंद-, 45 दिन में रिप्लाई मांगना है, 45 दिन में रिप्लाई आ गया, अगले 15 दिनों में Central Government को बताना है। चलें आइए, कह रहा है इन केस, अब कह रहा है in case no reply और the observation has been received by the auditor from the board या फिर ऑडिट कमेटी से, then in that case the auditor should send the audit report along with the note containing the detail of his report that was earlier forwarded to the board or, or the committee for which he has failed to receive any comment or the observation. कह रहा है अगर कोई रिप्लाई नहीं आया, मैंने 45 दिन वेट करा, कोई रिप्लाई नहीं आया, तो मैं क्या बोलूंगा? बोलो, मैं क्या करूंगा? मैं ये बात लिखूंगा, मैं ये बात लिखूंगा, नोट एक कंटेन करूंगा और उसमें ये बात लिखूंगा कि हमने रिप्लाई मांगा था, की डिटेल रिपोर्ट सेंड करी थी, फॉरवर्ड करी थी और रिप्लाई मांगा था, लेकिन उन्होंने कोई रिप्लाई नहीं दिया और उस पर अपना कमेंट और ऑब्जर्वेशन लिख के मैं आगे फॉरवर्ड Central Government को कर दूंगा 45 दिन के टाइम के बाद। सही है, 45 दिन तक तो वेट करूंगा क्योंकि 45 दिन का तो टाइम दिया ही गया है। चलें आगे, आइएगा। आप कह रहे हैं note if an amount of fraud is below the threshold limit the auditor shall report the fraud to the audit committee और the board in the prescribe manner. Limit कितनी है? 1 करोड़ की है। हाँ, लॉ में डिस्कस करा हुआ है हमने। 1 करोड़ की लिमिट, अगर 1 करोड़ से कम का फ्रॉड है तो कह रहा है सिर्फ वो आप ऑडिट कमेटी और बोर्ड को बता देना प्रेस्क्राइब मैनर में, वहां पे Central Government के पास जाने की जरूरत नहीं है। Central Government बड़े-बड़े गेम देखेगी, छोटा गेम आप खुद निपटाओ। चले आइए, कह रहा है it shall be deemed that the auditor has not contravened any of the duty by reporting to the central government if the reporting is done in the good faith. कौन सी वाली ड्यूटी बताना, कौन सी वाली ड्यूटी? कह रहा है ये ऐसा नहीं माना जाएगा कि auditor ने कंट्रावीन करी है कोई सी भी ड्यूटी जब वो Central Government को रिपोर्ट कर रहा है गुड फेथ में। कौन सी ड्यूटी की बात हो रही है? बहुत बढ़िया, है ना, कॉन्फिडेंशियलिटी की बात हो रही है भाई, लिख ही नहीं रहा, कॉन्फिडेंशियलिटी की बात हो रही है, सही है। ये देखो, चले आगे आ जाओ। मतलब आपको लाइन समझ में आ रही है, मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि auditor को कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन करनी है, वो किसी को क्लाइंट की बातें नहीं बता सकता, लेकिन अगर फ्रॉड है तो उस केस में बताएगा तो ये नहीं माना जाएगा कि कॉन्फिडेंट, उसने कॉन्फिडेंशियलिटी लूज कर दिया। आ रहा है या नहीं आ रहा? आइए, ऐसा कहाँ पे लिखा हुआ है? 143.13 में, है ना। तो अगर कोई ऐसा केस स्टडी बना के दी जाए, अरे मान लो टुच्ची सी आ गई केस स्टडी, उसमें बोल रहा है बता दिया और क्लाइंट का कहना है आपने कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रेक करी है तो आपके ऊपर केस करूंगा मैं, या आपने नेग्लिजेंसी करी है, तो आपको फिर उसमें आंसर लिखना होगा कि इस, इस केस में हम कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रेक नहीं मानेंगे, क्योंकि लॉ में लिखा हुआ है कि it is deemed कि उसने अपनी ड्यूटी परफॉर्म करी है ठीक से, अगर गुड फेथ में कराए तो। चलें आगे, आइए, कह रहा है the provision of this section shall apply to the cost auditor conducting the cost audit and the company secretary doing the secretarial audit. सही है। तो सीएस का जो ऑडिट होता है, जो ये वाला ऑडिट है, और जो कॉस्ट ऑडिट है, जो कॉस्ट auditor के ऊपर लगता है, उन दोनों के केस में 143.12 लगेगा। फ्रॉड की रिपोर्टिंग उसी हिसाब से होगी, यानी auditor का मतलब ये भी है, कॉस्ट auditor भी और कंपनी सेक्रेटरी भी, जो सेक्रेटेरियल ऑडिट कर रहा है। आया समझ में? फ्रॉड की रिपोर्टिंग यानी सबको करनी है। चलें आगे, आइएगा आप। कह रहा है if the chartered accountant, company secretary और the cost auditor, cost auditor do not comply with any of the provision of this act, then he will be punishable with a fine which shall not be less than 1 lakh but which can extend to 25 lakh.
सही है? तो कह रहा है अगर कोई सा भी आपने कंट्रावीन करा इस चैप्टर का तो भैया आपके ऊपर पेनल्टी लग जाएगी एक लाख से लेके पच्चीस लाख तक के। क्लियर है? अब सुनना, ये जो फ्लो चार्ट है ये मैनर ऑफ रिपोर्टिंग की बात करता है, थोड़ा छोटा कर दूँ। मैनर ऑफ रिपोर्टिंग की बात करता है फ्रॉड की, ये हमने डिस्कस करा था बचपन में, आपको याद होगा। मैं जल्दी जल्दी से समझा देता हूँ, फिर एक बार गो थ्रू हो जाएगा और नए बच्चों को भी समझ में आ जाएगा। देखिएगा, मैनर ऑफ रिपोर्टिंग के लिए आप क्या लिखोगे बेटा, जब आप आंसर लिखोगे तो रूल थर्टीन का आप जिक्र करोगे वहां पे, क्योंकि रूल थर्टीन आपको क्या बताता है, मैनर ऑफ रिपोर्टिंग। अगर फ्रॉड मिला तो किस तरीके से उसको डील करना है, किस तरीके से उसको रिपोर्ट करना है, ठीक है। तो जब आप अपना आंसर राइटिंग करोगे फ्रॉड से रिलेटेड, रिपोर्टिंग ऑफ फ्रॉड से रिलेटेड, तो एक सौ तिरालीस बारह, one forty three twelve, one forty three twelve तो लिखोगे, उसके साथ साथ रूल कौन सा लिखोगे, थर्टीन, याद रहेगा। आइए, कह रहा है auditor has the reason to believe that the fraud is being और has been committed over, over the company by the officer या एम्प्लॉय ऑफ द कंपनी। तो कह रहा है अमाउंट ऑफ फ्रॉड अगर इक्वल टू और मोर देन है वन करोड़, और अगर फ्रॉड लेस देन है वन करोड़, सही है। एक करोड़ या एक से कम, एक करोड़ से कम है या एक करोड़ या एक करोड़ से ज्यादा है। एग्जैक्ट एक करोड़ किधर फॉल कर रहा है, जहां पे रिपोर्टिंग करनी है या नहीं करनी। एग्जैक्ट एक करोड़ कहां पे रिपो-, कहां पे फॉल कर रहा है, जहां पे रिपोर्टिंग करनी है। एक करोड़ होते ही अगर फ्रॉड का अमाउंट पूरा एक करोड़ है नेट, तो आपको Central Government को रिपोर्टिंग करनी है। लेकिन एक करोड़ से अगर कम है तो Central Government को रिपोर्टिंग करने की जरूरत नहीं है। वहां पे सिर्फ ऑडिट कमेटी और बोर्ड को आप बता दोगे तो इनफ। चलें आगे, आइए। कह रहा है auditor shall within two days of his knowledge and knowledge and report the fraud to the audit committee and for board seeking their reply within forty-five. Two days मतलब इमीडिएटली हो गया। बैंक भी बोलता है आपके साथ कोई फ्रॉड हुआ तो तीन दिन में बताओ, उसका मतलब एक तरह से इमीडिएटली है, इसलिए ऐसी लिमिट लगाई जाती है, सही है। तो कह रहा है auditor को जैसे ही फ्रॉड के बारे में पता चला उसे दो दिन के भीतर भीतर ये किसको बता देना है, ऑडिट कमेटी को भेज देना है और बोर्ड को भेज देना है अपनी एक रिपोर्ट बना के, और उनका रिप्लाई मांगना है उस चीज के ऊपर जो auditor ने रिपोर्ट करा है। डन, रिप्लाई रिसीव हो गया, बहुत अच्छी बात है। कह रहा है within fifteen days of the reply forward a report in form ADT four along with original report, reply of the audit committee and board and comment over the reply. क्या क्या करना है बताना। पैंतालीस दिनों के भीतर भीतर रिप्लाई आ गया तो अगले पंद्रह दिनों के अंदर अंदर आपको उस रिप्लाई को फॉरवर्ड करना है एडीटी फोर में along with original report, reply और कमेंट के साथ, ठीक है। किसको करना है, to the central Central Government, जो कि कौन है, सेक्रेटरी ऑफ एमसीए, जो कि कौन है यहाँ पे Central Government का मतलब क्या है, सेक्रेटरी ऑफ एमसीए, है ना। थ्रू स्पीड पोस्ट, याद है आपको ये सब डिस्कस करा था हमने, स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट से भेजेंगे और उसके साथ एक ईमेल भी भेजेंगे। हाँ ना, नहीं नहीं, वो तो सर्विस ऑफ डॉक्यूमेंट अलग है, यहाँ पे तो मैनर ही बता रहा है फ्रॉड की रिपोर्टिंग ऐसे होगी। तो क्या बात हो रही है, कह रहा है Central Government को भेजना है जो कि सेक्रेटरी ऑफ एमसीए होगा थ्रू द स्पीड पोस्ट और register post in a sealed envelope followed by an email for the confirmation on the letterhead having the contact details. सही है। तो कह रहा है स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट से भेज सकते हो, लेकिन उसके साथ एक मेल भी आपको भेजनी है कि हमने आपको ये, ये भेजा है, उस पर आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल भी होनी चाहिए। वो जो मेल भेजोगे वो अपने लेटर हेड पे बना के भेजो। क्लियर है नहीं है? अब सुनना, अगर रिप्लाई रिसीव नहीं हुआ, अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, एक करोड़ या उससे ज्यादा की, एक करोड़ या उससे ज्यादा की, यानी सीरियस नेचर की, है ना, जहां पे Central Government को रिपोर्टिंग करने की जरूरत है। देखिएगा, on the expiry of 45 days, क्यों बोला ये on the expiry of 45 days? क्योंकि 45 दिन दिए गए हैं बोर्ड को और ऑडिट कमेटी को अपना रिप्लाई देने के लिए, तो 45 दिन अपन वेट करेंगे। उसके बाद कह रहा है फॉरवर्ड करो a report in form ADT 4 along with original report, और उनका रिप्लाई, रिप्लाई तो आया ही नहीं है, मेरा तो मामा ही नहीं है, अब रिप्लाई तो आया ही नहीं है, दीदी कह रही थी हाँ। सुनिएगा, एक statement that the reply not received, clear है नहीं है? दिख नहीं रहा बच्चों? लो, सही है। क्या बात हो रही थी? कह रहे हैं अगर रिप्लाई रिसीव नहीं हुआ तो 45 दिन का वेट करेंगे, उसके बाद फॉरवर्ड कर देंगे एक रिपोर्ट इन फॉर्म एडीटी 4 में अलॉन्ग विद ओरिजिनल रिपोर्ट और एक statement that the reply is not received. Clear है बच्चा लोग? चल सकते हैं? हाँ, तैयार हो? आ जाओ। अब अब बात करते हैं जब हमारा फ्रॉड कितने से कम का है, एक करोड़ से कम का है। एक करोड़ तक का भी नहीं बोलोगे, क्या बोलोगे? एक करोड़ से कम का है तो। देखिएगा, कह रहा है auditor shall within 2 days of his, of his knowledge report the fraud to the audit committee. Report करेंगे फ्रॉड किसको, ऑडिट कमेटी को या बोर्ड को, मेंशनिंग द फॉलोइंग, क्या क्या मेंशन करना है, nature of fraud, approx amount कितनी इन्वॉल्व है और पार्टीज कौन कौन सी इन्वॉल्व है। क्या क्या करना है बताइएगा। नेचर ऑफ फ्रॉड कैसा है, अप्रॉक्स अमाउंट कितनी है और पार्टी कौन कौन सी इन्वॉल्व है। ऑडिट में ना आपसे ये भी पूछ सकता है कि अगर आपको फ्रॉड मिला, बेटा इधर ध्यान से, अगर आपको फ्रॉड मिला और उसकी अमाउंट एक करोड़ से कम की है तो कैसे कैसे क्या क्या चीजें बतानी है, क्या आपका मैनर ऑफ रिपोर्टिंग होगा। तो आप ये सारी बातें लिखोगे, ये मजाक नहीं चल रहा है। आप बोलोगे कि दो दिन के भीतर भीतर हमें ऑडिट कमेटी को या बोर्ड को मेंशन करना है नेचर ऑफ फ्रॉड, अमाउंट कितना इन्वॉल्व है और पार्टी कौन कौन से इन्वॉल्व है। इसे हल्के में मत लेना आप, ये सब याद होना चाहिए आपको। और कह रहा है board report shall include the following, और बोर्ड रिपोर्ट में इस बात को आप इंक्लूड करवाओगे, क्या क्या, नेचर ऑफ फ्रॉड, अमाउंट और party involve if action not taken, और रेमेडियल एक्शन अगर एक्शन ले लिया गया है तो।
क्लियर है? पक्का? मैनर ऑफ फ्रॉड किया समझ गए, manner of reporting of fraud समझ गए आप? बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सही है? तो याद होना चाहिए। एडीटी 4 भी आपको याद होना चाहिए। क्या इस केस में एडीटी 4 फाइल करने की जरूरत है? ये भी आपको याद होना चाहिए, सही है? एमसीक्यू बना सकते हैं ना आराम से। बोलेगा फ्रॉड मिला 1 करोड़ से कम का है, 90 लाख 99 लाख, वहां पे बोल देगा एडीटी फॉर्म फाइल करना है, कौन सा फॉर्म फाइल होगा? None of the above, form file करने की जरूरत ही नहीं है, सही है? चलें, बताइए, चलें क्या आगे? अरे बोलो। कह रहा है साइनिंग ऑफ ऑडिट रिपोर्ट, ये कौन, किसमें बात हो रही है? 145 में। 144 कहाँ गया सर? 143 के बाद सर आप सीधा 145 पे आ गए, 144 कहाँ गया? हम्म? 144 कहाँ गया सर? सर हमने पढ़ लिया 144, जहां पे कौन सी सर्विसेज हैं जो एक auditor नहीं दे सकता, सही है? चलें, तैयार हो? आइए। तो कह रहा है signing of audit report shall be in accordance with the provision as stated in 141 sub-section 2। कौन करेगा? पढ़ा था हमने एलिजिबिलिटी में, सीए करेगा। अरे पढ़ा था ना मैंने, मैंने आपको ये भी बात बताई थी, हमने पढ़ा था, मैंने ये भी बात बताई थी कि अगर नॉन सीए और सीए की कोई पार्टनरशिप बना रहे हैं तो मेजोरिटी ऑफ पार्टनर सीए होने चाहिए और रिपोर्ट पे जो साइन करेगा वो सीए ही करेगा। आ रहा है या नहीं आ रहा? आइए, कह रहा है qualification reservation comment with respect to the financial transaction और the matter that may have any adverse effect on the functioning of the company shall be read out in the meeting. Done. तो नॉर्मल सा सेक्शन था, साइनिंग की बात करता है, साइनिंग वही करेगा जो सीए होगा, जो पार्टनर होगा वो साइन कर सकता है जो उसका ऑडिट कैरिड ऑन कर रहा होगा। ये हमने बात करी थी 141 में। चलें आगे, 141 में यहाँ पे रेफरेंस लिखा है ना, चले चले आइए अब बात कर लेते हैं 147 की, जो सबसे भयंकर है। किसकी बात करता है ये? आपके लिए पेनल्टी है इसमें, सीए इसके लिए पेनल्टी है, है ना? देख लो, कह रहा है कंपनी के ऊपर पेनल्टी लगेगी अगर उसने कंट्रावीन करा 139 से लेके 146 तक, ठीक है? कौन सी पेनल्टी लगेगी देख लो, आ जाओ सुनिएगा। तो कंपनी के ऊपर फाइन है, रेंजिंग कहां से 25,000 से लेके 5 लाख तक का। कह रहा है over the officer in default के ऊपर फाइन है जो कंट्रावीन कर रहा है 139 से 146।
दस हजार से लेके एक लाख तक का। और कह रहा है auditor के ऊपर, auditor वाला आपको याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ऑडिट के पर्सपेक्टिव से भी, है ना, तो याद रखिएगा, और लॉ के पर्सपेक्टिव से भी। फॉर द कंट्रावेंशन ऑफ 139, 144, 145 अगर आप कर रहे हो तो आपके ऊपर मिनिमम फाइव कितने, फाइन कितना है, पच्चीस हज़ार का, मैक्सिमम पाँच लाख तक का, और four times of the remuneration whichever is lower. सही है, तो पाँच लाख अपर लिमिट है एक तरीके से देखा जाए तो, है ना, which ever is lower बोल दिया तो पाँच लाख एक तरीके से अपर लिमिट हो गई। अगर इससे ज़्यादा भी आएगा आपका, मान लो आप दो लाख रुपए चार्ज कर रहे हो फीस, तो आठ लाख रुपए आएगा, है ना, आठ लाख और पाँच लाख, which ever is lower पाँच लाख। आ रहा है नहीं आ रहा? आगे चले, कह रहा है अगर कोई विलफुल डिफॉल्ट करा है, बढ़िया वाला, मतलब जिसमें आप शामिल थे फ्रॉड में ही, विलफुल तो समझ गए, यानी आप कोल्यूजन का पार्ट थे, जो भी वहाँ पे हेर हेरा फेरी चल रही थी आप उसमें शामिल थे, आपका भी हाथ था। सर ये प्रूफ होगा कैसे? वो कोर्ट करेगा। कोर्ट ने अगर लिख दिया कि आप कोल्यूजन का पार्ट थे तो आप थे, ठीक है। तो मिनिमम कितना, पचास हजार, और मैक्सिमम देखना पाँच गुना कर दिया, पच्चीस लाख, और यहाँ पे डबल कर दिया, eight times of the remuneration whichever is lower. तो यहाँ पे अपर लिमिट कितनी है, पच्चीस लाख। ऊपर वाले में लिमिट कितनी थी, पाँच लाख, लेकिन ऊपर वाला क्या है, नॉर्मल सिनारियो है, और नीचे वाला क्या है, एक एक्सेप्शनल सिनारियो है जहाँ पे हमारा auditor भी शामिल है कोल्यूजन में, है ना। और देखिए इसके साथ आपको ससुराल भी घुमाएँगे, and imprisonment up to, imprisonment up to one year तक आपको जेल में भी डाल सकते हैं। सही है, हाँ। If auditor is convicted under 147, सुनिएगा, अगर इसमें आप कन्विक्ट पाए गए हो तो आपको पैसा वापस करना पड़ेगा जो आपने रेम्यूनरेशन लिया था। कह रहा है he shall liable to refund the remuneration and pay the damages also. तो सीए की भी ढंग से बजाई गई है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, है ना, बहुत बढ़िया से फाइन लगाए गए हैं, तरीके से कोई भी रियायत नहीं मिली गई है। ये सब किस लिए हो रहा है? ताकि गुड कॉर्पोरेट गवर्नेंस हो, जो भी कॉर्पोरेट में काम चल रहा है वो अच्छे तरीके से एथिकल वे में चले और कोई उल्टा सीधा करने की सोचे भी ना। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? वन फोर्टी, जो Company Act 2013 है वो लाए इसी, इसी मुद्दे के तहत है, उसकी इंटेंट ही यह है कि अच्छा कॉर्पोरेट गवर्नेंस हो। चले आइए, अब देखिए कह रहा है अगर सिविल लाइबिलिटी है, सुनिएगा ध्यान से इस वाली बात को, क्या हुआ, कुछ हुआ क्या? अगर सिविल लाइबिलिटी है एंड क्रिमिनल लाइबिलिटी भी है, कह रहा है for civil liability and criminal liability in relation to fraud, fraud से रिलेटेड है, तो कह रहा है पार्टनर और फर्म दोनों जॉइंटली एंड सेवरली लाइबल होंगे, जॉइंटली और सेवरली लाइबल होंगे। लेकिन सुनिएगा, अगर सिर्फ क्रिमिनल लाइबिलिटी है अदर देन फाइन, तो सिर्फ वो बंदा कंसर्न पार्टनर लाइबल होगा इम्प्रिजनमेंट के लिए। जैसे कोई auditor है, ऑडिट पे गया, किसी को चक्कू मार दिया, भैया हमारी, हम पार्टनर थे उसके, भैया हमारी क्या गलती, तो वो बंदा पर्सनली लाइबल होगा। लेकिन अगर कुछ काम से रिलेटेड फ्रॉड करा है, समझ में आ रहा है आपको, अगर उसने कोई सिविल लाइबिलिटी और criminal liability in relation to fraud करी है, इन रिलेशन टू फ्रॉड करी है, यानी काम से रिलेटेड कोई फ्रॉड करा है, तो पार्टनर और फर्म दोनों लाइबल हो जाएगी। आपको तो पता ही है पार्टनरशिप में वैसे भी जॉइंटली और सेवरली लाइबल होते हैं, है ना। लेकिन अगर कोई वैसा वाला काम है जो क्रिमिनल लाइबिलिटी है जिसमें एक ही बंदा शामिल है, तो उसमें वो बंदा, वो कंसर्न पर्सन लाइबल होगा। चले चले, एक क्वेश्चन मैंने आपको कराया था जब मैं लॉ पढ़ा रहा था आपको, लाइबिलिटी ऑफ auditor का, उसे भूलना मत, उसे तमीज से याद कर लेना। सिविल और क्रिमिनल दोनों लाइबिलिटी बताई थी, सेक्शन 34, 35, 147 और फिर 447 का तड़का भी लगता है, याद है नहीं है? 34, 35, 147 और 447 होता है। तो ये सब पढ़ लेना, वहाँ पे पूछेगा लाइबिलिटी ऑफ auditor, तो उसमें ये पूरा हिसाब किताब लिखना पड़ेगा आपको। आ रहा है या नहीं आ रहा? नहीं सर कुछ समझ नहीं आ रहा। चलो ब्रेक, चलो अभी 2 मिनट का ब्रेक, फिर अगली स्लाइड चालू करता हूँ, ठीक है। गलत कर दिया क्या? ये वो है ना रूल का नाम, ये रूल है, इसलिए मैंने वो ब्रैकेट में डाला है। आइएगा, ब्रांच ऑडिट, ब्रांच ऑडिट के बारे में क्या हमने डिस्कस करा था बचपन में? कल ही करा था और बचपन में भी करा था। ब्रांच auditor के केस में ब्रांच auditor को मतलब आप अलग से भी कोई auditor अपॉइंट कर सकते हो, अगर नहीं करा तो अपना वाला auditor जाके चेक करेगा, अगर बाहर से कोई करा है तो उसकी रिपोर्ट को ब्रांच auditor कंसिडर करेगा। एस से छः सौ एस के ऊपर जो बात करता है कि कैसे हम कंसिडर करेंगे एक दूसरे बंदे के काम को, आ रहा है ना। उसमें हमने पढ़ा था कि हम कंपिटेंसी देखेंगे कि बंदा कितना कॉम्पिटेंट है, कैसी फर्म से आपने ऑडिट कराया है, कितना उसको टाइम मिला था, कितनी उसकी फीस, वो सब चीज़ें देख के हम कंसिडर कर लेंगे। पढ़े आइए, बहुत इजी इजी है, अब तो ख़त्म ही हो गया। कह रहा है who can appoint the branch auditor, कह रहा है account of branch may be audited by company auditor, या तो आप कंपनी से ही, कंपनी auditor से ही करवा लो। कंपनी auditor बोले तो स्टैच्यूटरी auditor जो एक बंदा आपने अपॉइंट करा है, या तो आप उससे करवा लो या किसी दूसरे बंदे से भी करा सकते हो, any person qualified under 141 of the company act 2013, यानी किसी और auditor को भी आप अपॉइंट कर सकते हो एक स्पेसिफिक ब्रांच के लिए।
आइए, in relation to a branch located outside India by या तो company auditor से करा लो या पर्सन क्वालिफाइड से करा लो या कोई पर्सन क्वालिफाइड है जो उस कंट्री के लॉ के हिसाब से in which the branch is situated. ये भी हमने बातों बातों में कल बात करी थी जब दीदी ने बोला था सर फॉरेन ब्रांच का भी आएगा यहाँ पे। हाँ याद आ रहा है नहीं आ रहा? नहीं सर हम तो भूल जाते हैं सब। ड्यूटी ऑफ ब्रांच ऑफिसर देख लो, duty of branch auditor, sorry duty of branch auditor कह रहा है branch auditor shall prepare a report on account of the branch examine by him. तो ब्रांच auditor बस उस ब्रांच तक ही लिमिटेड है, वो उस ब्रांच को ऑडिट करेगा और उस ब्रांच के लिए रिपोर्ट बना के दे देगा, है। और कह रहा है and send it to the company auditor, और वो company auditor को सेंड करेगा, who shall deal the report in such manner as may consider appropriate. सही है। तो जो company auditor यानी जो स्टैच्यूटरी auditor होगा वो उसकी रिपोर्ट को कंसिडर करके अपनी रिपोर्ट को फाइनल करेगा। बात हुई थी ये सब लॉ में भी हो रखी है बातें। आइएगा, right and duty of company auditor with respect to the branches. अब किसकी बात हो रही है? स्टैच्यूटरी auditor की, कि उसकी क्या राइट है और क्या ड्यूटीज हैं ब्रांच को लेकर, अगर ब्रांच ऑडिट किसी और ने कराए तो। देखिएगा, company auditor right and duties with respect to the branch are the same as prescribe under 143(1 और 143(4। तो हमने ये बातें करी थी, जो जो चीजें वहाँ प्रोप्राइटरी कंटेंट हमने देखे थे और बाकी चीजें भी देखी थी कि वो चीजें चेक करनी है, तो वो सारी चीजें, चीजें ब्रांच को लेके भी उसे चेक करनी है। आगे आइए, कह रहा है branch auditor shall submit the report to the company auditor. Branch auditor जो है वो रिपोर्ट अपनी सबमिट करेगा किसको मेरे बच्चे? Company auditor को, है ना। आइए फिर कह रहा है however provision of sub-section 143 sub-section 12 relating to the reporting of the fraud also extend to the branch auditor. सही है। तो हमने जब वहां तक एक्सटेंड कर दिया कॉस्ट auditor तक, company सेक्रेटरी के ऑडिट तक, तो भैया ब्रांच auditor पे भी उसके भी प्रोविजन लगेंगे, उसको भी अपने आप को वैसे ही डील करवाना पड़ेगा कि जैसे वो auditor है। सही है, यानी कंप्लीट auditor है। आइए नोट क्या कह रहा है, for the purpose of the evaluation. देखिएगा आप यहाँ पे थोड़ा सा टेक्निकल पार्ट है, देखिएगा। कह रहा है for the purpose of evaluation of work of branch auditor by the statutory auditor, company auditor that is the principal auditor S A छह सौ using the work of another auditor की बात करता है। पढ़ा था ये हमने, using the work of the another auditor की बात करता है, जो प्रेस्क्राइब करता है procedure to be perform by the statutory auditor. ये प्रोसीजर जो स्टैच्यूटरी auditor को क्या करने हैं, परफॉर्म करने हैं while using the work of other auditor, while using the work of other auditor, that is, that is branch auditor. आ रहा है या नहीं आ रहा? तो ऐसे 600 आपको फॉलो करना पड़ेगा जब आप क्या करोगे, किसी ब्रांच auditor का वर्क यूज कर रहे होगे अपने ऑडिट के लिए। आइए, जो बताता है ये सारी बातें आइए। एक्स लिमिटेड है एक, देखिएगा बच्चे, एक्स लिमिटेड है, मिस्टर ए कौन है इसके? Company auditor, that is the principal auditor. Simple है, यहाँ तक समझ में आया? सुनिएगा, अब इनकी ब्रांचेस है बी वन, बी टू और बी थ्री। ये क्या है? इनकी तीन इंडिपेंडेंट ब्रांचेस हैं, सही है। यहाँ पे मिस्टर एम आया, यहाँ एन आया, यहाँ ओ आया। ये कौन है? एम एन ओ कौन है? ये ब्रांच auditor है, that is other auditor है। इनकी ड्यूटी क्या है बेटा? ब्रांच auditor की ड्यूटी क्या है? ये तो कन्फाइंड है टू the branch, यानी ब्रांच तक का उन्हें अपनी अपनी ब्रांच का काम करना है और बाहर का उन्हें देखना भी नहीं है। तो कह रहा है इन्हें एग्जामिन करने हैं account maintain by branch, report on the account examine by him and submit report to the principal auditor. सुनिएगा, क्या ब्रांच auditor सीधा शेयर होल्डर को रिपोर्ट दे रहा है? नहीं। ब्रांच auditor का काम क्या है बताइएगा? उन्हें एग्जामिन करने हैं अकाउंट किसके, ब्रांच के, है ना, और उसके ऊपर एक रिपोर्ट बनानी है और वो प्रिंसिपल auditor को देनी है कि सर आप लो। अब जो बड़े वाले बड़े मियाँ हैं, वो बड़े मियाँ कौन? प्रिंसिपल auditor, वो कंसिडर करेंगे उन सबकी रिपोर्ट को और वो उसे यूज करेंगे अपने ऑडिट के लिए। वो एस से 600 लगाएँगे, फिर वो क्या लगाएँगे? एस से 600। देखिए अब इनकी ड्यूटी क्या है, ये क्या है, ये इवेल्युएट करेंगे कंपिटेंस ऑफ अदर auditor. क्या करेंगे? इवेल्युएट करेंगे competency of other auditor to determine whether he can rely on the work of the other auditor और नॉट. सही है। अब जो बड़े मियाँ हैं वो देखेंगे कि छोटे मियाँ ने काम ठीक से करा है या नहीं करा, क्या उस पर रिलाई करा जा सकता है या नहीं करा जा सकता। देखिए, to share the time table with the other auditor, ये टाइम बताएँगे कि इस इस टाइम पे इतने टाइम से पहले आपकी रिपोर्ट मेरे पास आ जानी चाहिए ताकि मैं उस पर काम कर सकूँ। तो ये टाइम भी ये बताएँगे किसको? छोटे मियाँ को। बड़े मियाँ छोटे मियाँ को टाइम टेबल बताएँगे कि भैया इस हिसाब, आप इस इस हिसाब से काम करो और इससे पहले पहले मेरे को अपनी रिपोर्ट दे देना। सुनिएगा, to discuss the significant finding with the of the other auditor, जो अदर auditor ने फाइंडिंग्स निकाली है उसको बड़े मियाँ डिस्कस करेंगे मैनेजमेंट के साथ। समझ में आया? यानी जो प्रिंसिपल auditor होगा, प्रिंसिपल auditor जो फाइंडिंग हमारे अदर auditor ने निकाली होगी उसको क्या करेगा बेटा? डिस्कस करेगा। चलें आगे, ध्यान से समझ लेना, ये बातें आपको एग्जाम में लिखनी पड़ सकती है। सुनना, क्वेश्चन ऐसे आएगा, पहले पढ़ा दूँ फिर बात करेंगे। देखो क्या आ रहा है, to visit the branches if required, अगर जरूरत है तो भैया विजिट भी कर सकते हैं वो, कौन? Principal auditor. और देखिएगा reference of the other auditor report in main audit report भी दे सकते हैं अदर मैटर पैरा में कि इन्होंने यहाँ पे ये चीज फाइंड आउट करी है और इसकी वजह से ये दिक्कत हो सकती है।
समझ में आया? अब सुनो मेरी बात, क्वेश्चन ये बन के आएगा कि आप auditor हो और आप, आप जिस कंपनी का ऑडिट कर रहे हो उसकी एक इंडिपेंडेंट ब्रांच है, एक या दो, और वहाँ पे कोई दूसरे auditor काम कर रहे हैं, वो अपॉइंट करे हैं कंपनी ने। डन, समझ में आया? तो while using the work of other auditor आपको क्या-क्या कंसिडरेशन लेने होंगे और किस तरह से इस सिचुएशन में आपको डील विद करना होगा। तो आपको बताना पड़ेगा कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, ऑडिट का ऑब्जेक्टिव आपका क्या होता है, ठीक है। आप जब किसी और auditor का वर्क यूज कर रहे हो तो कौन सा फ्रेमवर्क यानी एस ए छह सौ आपको लगाना पड़ेगा। एस ए छह सौ ने आपको ये चीजें बताई कि आप क्या करोगे, डिटरमाइन करोगे कि रिलाई कर सकते हैं नहीं कर सकते, उसके साथ टाइम, टाइम टेबल शेयर करोगे, डिस्कस करोगे फाइंडिंग, उनकी कॉम्पिटेंसी को देखोगे, उनकी ब्रांच अगर आपको लगता है ब्रांच को विजिट करना चाहिए ब्रांच को भी विजिट कर सकते हो, रेफरेंस भी दे सकते हो उनकी ऑडिट रिपोर्ट का अपनी ऑडिट रिपोर्ट में, और आप अदर मैटर पैरा में भी उनकी रिपोर्ट में निकली हुई किसी फाइंडिंग को डाल सकते हो। समझ में आया नहीं आया? ठीक है, बाकी डिटेल में आप स्टडी मैट से पढ़ोगे। एस ए छह सौ ये इतना ही बोलता है कि consideration while using the work of other auditor. चलें आगे, आ रहा है नहीं आ रहा? अगले टॉपिक पे चलें, ये पढ़ लोगे घर से, सुनिएगा अब लास्ट टॉपिक है आज का और फिर हम करते हैं आज रैप अप। देखिएगा, ये मैंने जब आपको बचपन में पढ़ाया था तो बोला था कि वहाँ के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट इतना नहीं है। कॉस्ट ऑडिट है जो बात करता है कॉस्ट auditor की, है ना। दो बातें हैं यहाँ पे कि कॉस्ट रिकॉर्ड किस किस को मेंटेन करना है और किस किस को कॉस्ट ऑडिट कराना है, ठीक है। सेक्शन कौन सा है? 148, पढ़ ले आइएगा। कह रहा है सेक्शन 148 ऑफ द company act 2013 है, जो <clears throat> इसके साथ रूल कौन सा लगा हुआ है? Rule 14 of company account and audit rule 2014 का and company cost record and audit rule 2014। ये तीनों चीजें हम यहाँ पे अब खत्म करने वाले हैं। चले आइए जल्दी जल्दी से खत्म कर देते हैं। आपको ये रिक्वायरमेंट तो पढ़ा रखी है मैंने बचपन में। कह रहा है requirement of maintenance of cost record किसको करने होते हैं, देखिएगा। Central Government may by order in respect of the certain company जो इंगेज है प्रोडक्शन में of the prescribe goods and rendering of the prescribe services, उनको अपने कॉस्ट रिकॉर्ड मेंटेन करने हैं। चले आइए, तो अभी देखेंगे कौन प्रेस्क्राइब है, नीचे डिटेल स्टडी है, अभी पढ़ लेंगे। देखिएगा, direct that particular relating to the material, labour और other item of the cost shall be included in the books of account. कौन डायरेक्ट कर रहा है ये? Central Government डायरेक्ट कर रही है कि जो particular relating to material, labour और अदर आइटम कॉस्ट रिकॉर्ड के, वो आपको अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में इंक्लूड करने हैं, यानी आपको कॉस्ट रिकॉर्ड भी मेंटेन करने हैं जो आप कॉस्ट ऑडिट में, ओ, कॉस्ट अकाउंटिंग में पढ़ते हो। कॉस्टिंग का जो आपका पेपर है, मतलब उसमें आप देखते हो कि कैसे कैसे निकालते हैं प्रोसेस कॉस्टिंग स्टैंडर्ड, वो सब कॉस्ट रिकॉर्ड ही तो है एक तरह के। आ रहा है नहीं आ रहा? तो वो बोलता है यहाँ पे आपको मटेरियल का, लेबर का और अदर आइटम ऑफ कॉस्ट की डिटेल भी रखनी है। समझ में आया? चलें आइए अब रूल 3 पढ़ रहे हैं।
रूल थ्री किसका? हाँ, कॉस्ट रिकॉर्ड एंड अकाउंट का, है ना। रूल थ्री बात करता है companies including foreign company engage in the production of goods और rendering of the service as specified, that is regulated sector और non regulated sector shall include the cost record in their books. कह रहा है ऐसी कंपनियां जो कैसी हैं, या तो फॉरेन भी इंक्लूड है यहाँ पे, इंक्लूडिंग फॉरेन कंपनी जो इंगेज है किसमें, प्रोडक्शन में गुड्स के और सर्विसेज के, जो स्पेसिफाई करी है हमने एज, एज रेगुलेटेड सेक्टर और नॉन रेगुलेटेड सेक्टर, उनको क्या बनाने हैं बेटा, अपने कॉस्ट रिकॉर्ड भी मेंटेन करने हैं। अभी नीचे बात करेंगे, आइए। कह रहा है इफ ओवरऑल टर्नओवर, क्या कह रहा है, इफ, ध्यान से पढ़िएगा, if overall, overall turnover from all the product और the services during the preceding financial year more than और इक्वल टू 35 करोड़। तो कितने की लिमिट है बच्चे? 35 करोड़ से इक्वल या इससे ज्यादा, इक्वल या इससे ज्यादा का क्या हमारा टर्नओवर है, वो भी कौन सा वाला, ओवरऑल। तो हमें कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने की जरूरत है, तो हमें कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने की जरूरत है। चलें आगे, इतना समझ में आया? आइए अब सुनिएगा, यहाँ पे बेटा एक बताया गया है रेगुलेटेड सेक्टर कौन से हैं, telecom, industrial alcohol, sugar, fertiliser, drug, pharma, electricity, petroleum product, ये सब क्या है बेटा, ये सब क्या है, रेगुलेटेड सेक्टर। और देखिएगा नॉन रेगुलेटेड सेक्टर कौन है, आयरन, सीमेंट और स्टील। इनको हमने किस लिस्ट में रखा है, नॉन रेगुलेटेड सेक्टर में। तो दोनों से मिला के अगर मेरा टर्नओवर कितना हो रहा है, 35 करोड़ या उससे ज्यादा, तो मेरे को कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने हैं। इसी पे नीचे क्वेश्चन दिया गया है, आइए। कह रहा है एग्जाम्पल एबीसी लिमिटेड है, दिख रहा है बेटा या बड़ा करूं, सही है, एबीसी लिमिटेड है, कह रहा है बिजनेस ए है, बिजनेस बी है और बिजनेस सी है। एक ही कंपनी है, एक सिंगल कंपनी ये तीन बिजनेस चला रही है। देखिएगा बच्चे, आ रहा है समझ में इतना? पहला क्या, कैसा सेक्टर का काम है हमारा, रेगुलेटेड सेक्टर का, दूसरा नॉन रेगुलेटेड, रेगुलेटेड का, और तीसरा अदर देन रेगुलेटेड, यानी वो ना तो रेगुलेटेड है ना वो नॉन रेगुलेटेड है। नॉन रेगुलेटेड वही तीन है, उनको छोड़कर बाकी ये अदर में आ जाएंगे अगर वो रेगुलेटेड नहीं है तो। क्लियर है यहां तक? क्लियर है यहां तक? आइए अब टर्नओवर कितना है, फर्टिलाइजर से 10, नॉन रेगुलेटेड से 20, टोटल कितना हो गया 30। क्या 35 से ज्यादा है? क्या 35 से ज्यादा है तो कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने की जरूरत नहीं है। अगला बताइएगा, 20, 5 और 7, टोटल कितना हो गया, कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने की जरूरत नहीं है। 30 और 10 कितना हो गया, 40। तो कौन से वाले बिजनेस के कॉस्ट रिकॉर्ड बनाओगे?
बेटा इधर प्लीज। कह रहा है देखो नॉन रेगुलेटेड तो यहाँ है ही नहीं, और अदर देन नॉन रेगुलेटेड की बात ही नहीं करी, बस इसका तो टर्नओवर काउंट करने के लिए सिग्निफिकेंस है, अदरवाइज सिग्निफिकेंस ही नहीं है। समझ में आया? समझ में आया? तो टोटल टर्नओवर कितना है और हम किसके रिकॉर्ड बनाएँगे? रेगुलेटेड बिजनेस के। क्लियर है नहीं है? चलें आगे देख लीजिए, पाँच है, दस है और इक्कीस है, टोटल कितना हो गया? छत्तीस। क्या राय दोगे? उसको बोल दोगे भैया छत्तीस नहीं, अपना टर्नओवर चौंतीस कर लो, कॉस्ट रिकॉर्ड नहीं बनाने पड़ेंगे। लेकिन अगर छत्तीस हो गया, पैंतीस से पार चला गया, कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने पड़ेंगे। लेकिन आप दोनों सेक्टर में काम कर रहे हो, आप रेगुलेटेड और नॉन रेगुलेटेड में, तो इसके भी बनाने पड़ेंगे और इसके भी बनाने पड़ेंगे। इसका सिग्निफिकेंस बस टर्नओवर की लिमिट काउंट करने के लिए। क्लियर है यहाँ तक? पक्का याद हो जाएगा। पैंतीस करोड़ का क्या है क्राइटेरिया है, पैंतीस पहुँचते ही आपको कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने पड़ेंगे। क्लियर है? कौन सा सेक्शन है? कौन सा सेक्शन है दीदी? 148। 148 के रूल में लिखा है, 148 बोलता है प्रेस्क्राइब क्लास ऑफ कंपनी, लेकिन रूल थ्री ने बताया ये प्रेस्क्राइब है। चले आया, आइए अब बस अब लास्ट होने वाला है, बस थोड़ा सा पेशेंस और। कह रहा है देखिएगा, कह रहा है once the provision become applicable over a company it has to maintain the record forever. Once applicable forever applicable. तो पिछले किसी भी साल में एक बार भी आपने कॉस्ट रिकॉर्ड बना लिए तो हमेशा बनाने। समझ में आया? तो ऐसे भी कंफ्यूज कर सकता है आपको, बोलेगा कि हमने सत्रह अट्ठारह में बनाए थे, उसके बाद टर्नओवर पैंतीस से कम गिर गया तो अब बनाने नहीं पड़ेंगे। आप क्या बोलोगे? बनाने हैं नहीं बनाने? बनाने हैं, क्योंकि एक बार एप्लीकेबल हो गया तो फॉर एवर एप्लीकेबल हो गया। आप एक बार इस दायरे में आ गए तो आ गए। समझ में आया? चले आइएगा, अब रिक्वायरमेंट पढ़ रहे हैं किसकी बच्चे? कॉस्ट ऑडिट की। पढ़ ले, देखिएगा, कह रहा है Central Government may by order direct the cost record of the company covered under section 148 sub-section 1 of the Company Act 2013 having prescribed net worth or the turnover need to audited in the prescribed manner. किसकी, किसकी ऑडिट करवा रहा है ये? कॉस्ट रिकॉर्ड की। क्या इसे स्टैच्यूटरी ऑडिट बोलेंगे? ये तो एक तरह की स्पेशल ऑडिट हो गई जिसको हम क्या बोलेंगे? कॉस्ट ऑडिट बोलेंगे अंडर सेक्शन 148 sub-section 2। सही है? तो उसमें कॉस्ट ऑडिट के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको चीजें चेक करनी होगी। अब देखिएगा ये क्राइटेरिया है ध्यान से। Rule 4 of company account rule 2014 कह रहा है cost record maintain under rule 3 are required to be audited in case of regulated sector, ये लिमिट है, और नॉन रेगुलेटेड सेक्टर ये लिमिट है। चले चलें बच्चा लोग, रेगुलेटेड सेक्टर की पढ़िए। कह रहा है if overall turnover of all the product और the services in immediate preceding financial year is more than 50 crore, यानी 35 वाली लिमिट आप ऑडिट के लिए कितनी चेक करनी है हमें, 50 ओवरऑल बोला है। एंड कह रहा है अगर aggregate turnover of individual product और the service for which the record are maintain under the rule 3 in the immediate preceding financial year is more than और इक्वल टू 25 करोड़। कह रहा है जिसके लिए आपने रिकॉर्ड मेंटेन करे हैं वो 25 करोड़ से ज़्यादा है तो आपको ऑडिट करानी है। जिसके लिए रिकॉर्ड मेंटेन करें हैं, जैसे हम वहाँ रेगुलेटेड सेक्टर और नॉन रेगुलेटेड के लिए कर रहे थे ना, तो वो वाला टर्नओवर चेक करना है। समझ में आ रहा है? रेगुलेटेड का और नॉन रेगुलेटेड का अलग-अलग चेक करना है। तो अगर 25 करोड़ से ज़्यादा हो जाएगा रेगुलेटेड के केस में, या किसी भी, कह रहा है aggregate turnover of individual product और सर्विस जिसके लिए आपको बनाने पड़ जाएँगे अकाउंट्स, जिसके लिए आपको अकाउंट्स यानी रिकॉर्ड्स बनाने पड़ जाएँगे, वो अगर 25 करोड़ से ज़्यादा है एग्रीगेट सिंगल वाला, जैसे मान लो रेगुलेटेड का 25 करोड़ से ज़्यादा पहुँच गया और ओवरऑल 50 से ज़्यादा है तो एप्लीकेबल हो जाएगा। सही है? आया नहीं आया? ये समझ में आया? हाँ, चलें आगे। कह रहा है if overall turnover of all the product और the service in the immediate preceding financial year is more than और इक्वल टू, यहाँ पे डबल कर दिया 50 करोड़। कह रहा है नॉन रेगुलेटेड है तो थोड़ी रियायत दे देते हैं, तो इसलिए 50 करोड़ की जगह कितना बोल दिया, 100 करोड़, है ना। और aggregate turnover of the individual product और the service for which the record are maintain under the rule 3 in immediate preceding financial year, aggregate limit कितनी है यहाँ 35 की, जितनी वहाँ ओवरऑल है। तो आपको नॉन रिकॉग्नाइज में क्या करा लेना है, ऑडिट करा लेना है। ये non recognise non regulated sector है और ये कैसा है, रेगुलेटेड। रेगुलेटेड में कितनी लिमिट है, 50 और 25, और नॉन रेगुलेटेड में 100 और 35। आ गया? हाँ पक्का। आगे चलें। सुनो बच्चों, ये हो गया, लिमिट आपको समझ में आ गई, रिकॉग्नाइज, अ, रेगुलेटेड सेक्टर और नॉन रेगुलेटेड में। रेगुलेटेड सेक्टर में कितनी लिमिट है, 50 और 25। 50 किसके लिए, ओवरऑल, और 25 किसके लिए, एग्रीगेट। एग्रीगेट जिसके ऊपर रिकॉर्ड बनाने की एप्लीकेबिलिटी आ जाएगी। और नॉन रेगुलेटेड में कितनी लिमिट है, 100 और 35। ठीक है, अब इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन है जो हमने डिस्कस करा, थोड़ा सा देख लीजिएगा। पहले हमने ये देख ली, लिमिट सब में 35 से ज़्यादा है, सब में 35 से ज़्यादा है, तो कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने की जरूरत है, कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने की जरूरत है सब में। यहाँ पे रिकॉग्नाइज में दोनों में, दोनों में, यहाँ पे सिर्फ रिकॉग्नाइज में बोल रहा है क्योंकि अनरिकॉग्नाइज है ही नहीं, और यहाँ पे सिर्फ अनरिकॉग्नाइज में बोल रहा है क्योंकि रेगुलेटेड नहीं है। बार बार रिकॉग्नाइज पे आ जा रहा हूं मैं, रेगुलेटेड नहीं है। समझ में आया? सुनिएगा, अब इनने, अब हमने क्या करा है बेटा, यहाँ पे एग्रीगेट टर्नओवर निकाल लिया स्पेसिफिक आइटम का जिस पे कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने की जरूरत है। ये तो पूरा हमारा ओवरऑल टर्नओवर हो गया। ये कैसा टर्नओवर है बोलो, ओवरऑल। और ये कौन सा टर्नओवर है, एग्रीगेट, यानी सेकंड वाली लिमिट के लिए।
समझ में आया नहीं आया? समझ में आया नहीं आया? सुनिएगा, तो यहाँ पे हमारी 35 है, लेकिन ऑडिट की लिमिट कितनी है? 50, तो बनाने की जरूरत नहीं है। प्लीज पार्टिसिपेट करो बच्चों। यहाँ पे कितनी है हमारी ओवरऑल? 60, 50 से ज्यादा है, और एग्रीगेट कितने से ज्यादा है? 25 से ज्यादा है, तो रिकॉग्नाइज में लग जाएगा, अनरिकॉग्नाइज में नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लिमिट कितनी है? 100 और 50, 100 और 35। क्लियर है? तो इसलिए अनरिकॉग्नाइज सेक्टर पे नहीं लगेगा। अब अगले में आ जाओ, कह रहा है 110 टर्नओवर है और यहाँ पे 60 है, तो 100 और, 100 और 35 वाली भी पूरी हो गई और 50 और 25 वाली भी पूरी हो गई, तो इसलिए दोनों पे ऑडिट लग जाएगा। समझ में आया? नेक्स्ट में कह रहा है 110 है और 40 है, तो यहाँ पे अन, अन, ये नॉन रेगुलेटेड है ही नहीं, तो सिर्फ रेगुलेटेड का ऑडिट होगा। ऐसे ही नेक्स्ट में 120 है और ये है, तो दोनों ही 100 और 35 से भी ज़्यादा है और 50 और 25 से भी ज़्यादा है, तो इसलिए रेगुलेटेड और नॉन रेगुलेटेड दोनों पे लग जाएगा। और नीचे वाले में तो भैया लिमिट ही क्रॉस नहीं हो पा रही है ना, नीचे वाले में कितनी है? रेगुलेटेड है नहीं, रेगुलेटेड है नहीं, अनरेगुलेटेड के लिए लिमिट कितनी है? 100 करोड़, तो 100 करोड़ ही मेट आउट नहीं हुई, तो इसलिए ना इस पे लगेगा ना इस पे लगेगा। क्लियर है? पक्का? चलो आगे। अब ये लास्ट है, एग्जम्पशन दी है कॉस्ट ऑडिट बना, कॉस्ट ऑडिट कराने से। ये, ये जो कंपनियाँ हैं उनको कॉस्ट ऑडिट कराने की कोनो जरूरत नहीं। देख लीजिए, कह रहा है एक company covered under rule 3 is exempted from the requirement of audit of cost record if revenue from the export, देख लीजिएगा please, revenue from the export in the foreign exchange कितने से ज्यादा है? पच्चीस, seventy five percent of total revenue. अगर आप एक्सपोर्ट का काम कर रहे हो तो हमारे लिए अच्छा कर रहे हो, हमारे पास फॉरेन करेंसी आ रही है, तो इसलिए हमने आपको एग्जेम्प्ट कर दिया कि भैया और फॉरेन करेंसी लाओ, टेंशन मत लो। समझ में आया? तो अगर आपका रेवेन्यू एक्सपोर्ट से जिसमें फॉरेन एक्सचेंज आ रहा है इंडिया के अंदर, आएगा नहीं आएगा? एक्सपोर्ट करोगे तो पैसा आएगा, तो पैसा आ रहा है इंडिया के अंदर कितना? उसकी पूरी एक्टिविटी का 75% से ज्यादा, उसकी पूरी एक्टिविटी का 75% से ज्यादा, तो आपको कॉस्ट ऑडिट कराने की जरूरत नहीं है। या आप ऐसी कंपनी है जो ऑपरेट, ऑपरेट कर रही है कहाँ पे? S C Z. S C Z क्या होता है? स्पेशल इकोनॉमिक जोन। ये बनाए जाते हैं, हमारी गवर्नमेंट बनाती है कि इंडस्ट्री को बूम देने के लिए या अच्छा करने के लिए हम किसी किसी एरिया को स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाए थे, वहाँ पे सारा इंडस्ट्रियल काम होता है। आगे आइए, company engage in the generation of electricity of for captive consumption. अगर कैप्टिव कंजम्पशन के लिए आप क्या कर रहे हो, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हो, तो आपको कॉस्ट रिकॉर्ड बनाने की जरूरत, कॉस्ट ऑडिट कराने की जरूरत नहीं है। रिकॉर्ड तो बनाने पड़ेंगे, ऑडिट की रिक्वायरमेंट से आपको फ्री करा हुआ है। ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं मेरे बच्चे। नेक्स्ट क्लास में ये वाला चैप्टर खत्म हो जाएगा। Thank you very much.